आप सबको मेरा नमस्ते, ये सेशन में मैं आपको दो रेसिपी सिखाऊंगे, आचली तीन रेसिपी के टुटॉरल है, चे मैने के बच्चे को आप कैसे खाना चालो करेंगे, क्या खाना चालो करेंगे, कैसा बनाना चाहिए, क्या-क्या आप यूज कर सकते हो, क्या-क्या इस्तेमाल कर सकते हो, तो यह है छे मैने की vegetarian recipes है, दूसरा है tutorial है छे मैने की recipes के non-veg recipes के tutorial है और तीसरा जो है वो है powder recipes, तो यह जो powder recipes है बहुत ही बहुत अपरने की है जो recipes जो हमारी जो nutritionist देपाली फरगड़े उसने तयार की है तो यह हम लोग ने देखा फिल्ड में कि जैसे ही मदर यह powder recipes घर में बनाने लगी और बच्चे के खाने में इस्तेमाल करने लगी तो बच्चों का वज़न बहुत ही अच्छी तरह पढ़ने लगा था तो इसलिए हम लोग यह recipes आपको definitely घर पेट ट्राइ करनी है आप अपने खाने में भी डाल सकते हैं अपके बच्चे के खाने में भी डाल सकते हैं लेकिन सबसे इंपोर्टन्ट यह 6 मेने के बच्चे को कैसे recipes पाउडर बना की बच्चे के खाने में डालने हैं ठीक है दूसरा जो नौन वेज रेसिपी सो 6 मेने की तो बहुत सारे ऐसे मीत्या होती कि 6 मेने के बच्चे को नौन वेज नहीं रह सकते हैं पच्चन नहीं होगा यह नहीं होगा वो नहीं होगा जुलाब होगा उल्टी होगा यह सब गलत फेमिया है तो आपको गलत फेमिय में नह कि हम लोग बच्चों को खिलाते हैं आपको दियान में रखना है कि पहले जो खाना चालो करेंगे वो कोई भी एक एक किए आपको चाहर जैसे पहले चाथ दिन के बाद, पहले तीन दिन के आपको दूसरा फूरूफ और उसमें एडिशेशन करना है तीक हैका आपको ध्यान में रखना है कि तीन हफते में आपके सारे छे-साथ जो भी food group है, तीन-चार हफते में वो सारे और लगपक, पहले एक breastfeeding तो है, सतनपान तो है, लेकिन जो सारे अलग-अलग साथ तरह के खाद्यप्रदार्त है, वो आपको तीन-से चार हफते में सारे अकाद्यप्रदार्त दिन में होने चाहिए, ठीक है, यह नौन-वेज़ बच्चे के लिए, अगर वेज़िन बच्चा है, तो एक लिस्ट मिनिममम छे तो होने ही चाहिए, तो यह आपको यह तीनो जो रेसिपीज के टुटॉरियले आपको बहुत ही पसंद में आएंगे, छे महिने के शिशू के लिए, शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों के, इस स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है, इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे, शिशू को पूरक आहार देने की शुरुवात और शाकाहारी खाना बनाने के तरीके, जैसे की लोबिया की प्यूरि बनाने का तरीका, कद्दू की प्यूरि, रागी का दलिया, जवार का दलिया, और पालक के पत्तों की प्यूरि, आईए शुरू करते हैं, पर ये याद रखें कि पहले 6 महिने तक शिशु को सिरफ स्तन पान कराएं. 6 महिने पूरे होने पर शिशु के लिए मा का दूद काफी नहीं होता. इसलिए स्तन पान के साथ साथ शिशु को घर पर पकाया हुआ खाना भी दें. इस खाने को पूरक आहार कहते हैं. जब शिशु को पूरक आहार देना शुरू करें तो एक एक करके शुरू कीजिए. इससे ये पता लगेगा कि शिशु को उस खाने से कोई अलर्जी है या नहीं. जब शिशु उस खाने को आराम से खाने लगे तो अलग-अलग चीजों से मिला कर बनाया हुआ खाना उसे खिलाएं. शुरूात में एक बड़ा चमच दिन में दो बार दें, फिर धीरे धीरे चार बड़े चमच दिन में दो बार दें. इसके अलावा, शिशु का खाना बनाते हुए हमेशा मौसम के हिसाब से आपके इलाके में मिलने वाली चीजों का इस्तमाल करें. शिशु के खाने में नमक या शहद ना डाले जब तक कि वो एक साल की ना हो. और चीनी और गुड़ भी न डाले जब तक वो दो साल की ना हो छे महीने पूरे होने पर शिशु को पूरक आहार से 200 कैलरी की उर्जा चाहिए होती है शिशु को अच्छे से पका कर प्योरी किया हुआ खाना ही दें तो आईए शुरू करते हैं ये याद रखें कि बताए जाने वाले खाना बनाने के तरीकों में या तो मा का दूद या फिर नारियल का दूद या फिर उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी इस्तिमाल करें तो पहला है प्योरी किया हुआ लोबिया इसे बनाने के लिए हमें चाहिए लोबिया पहले लोबिया को 9 से 12 घंटों के लिए भिगो लें फिर एक छलनी में डालें और अच्छे से पानी में धोएं सारा पानी निकल जाने दें फिर लोबिया को एक साफ सूती कपड़े में बांधें और अंकुरित होने के लिए अलग से रख दें इस प्रक्रिया को अंकुरन कहते हैं अंकुरित होने पर इन्हे एक स्टील के बरतन में रखें एक से दो घंटों के लिए भिगोएं फिर हलके से अपनी उंगलियों के बीज रगड़ कर उनका बाहरी छिलका निकालें बाहरी छिलका अलग करके लोबिया को एक स्टील के बर्तन में रखें फिर लोबिया के उपर तक पानी भरें इस स्टील के बर्तन को प्रेशर कुकर में रखें और कुकर की 4-5 सीटियां बजने दें फिर आंच पर से उतार कर ठंडा होने दें अब कुछ लोबिया के अगर बाहरी छिलके हों तो वे भी निकाल दें। फिर उबली हुई लोबिया को मिक्सी या सिल्बटे पे डाल कर पीस लें। थोड़ा सा उबला हुआ पानी डालें या फिर प्रशे कुकर का बचा हुआ पानी डालें। लोबिया की प्यूरी तैयार है। इस प्यूरी में ये सभी भरपूर हैं प्रोटीन, फॉस्फोरस, आइरन, जिंक और मैगनीशियम। ऐसी प्यूरी बनाने के लिए आपके इलाके में मिलने वाली आम चीजों का इस्तिमाल करें। जैसे मोट, काला चना, पीली मटर, लाल मसूर, हरी मटर, राजमा, सफेद चना और कुलित वगेरा। दूसरा सीखेंगे कद्दू की प्यूरी बनाना। इसे बनाने के लिए चाहिए 200 ग्राम पीला कद्दू। प्यूरी को बनाने के लिए कद्दू को धोकर साफ करें। बीजों को निकाल दें और छोटा-छोटा काट लें। फिर 15 मिनट तक उसे भाप लगवाएं। आंच से उतारें और ठंडा होने दें। फिर मिक्सी या सिल्बट्टे पे डाल कर प्यूरी बना लें। कद्दू की प्यूरी तैयार है। कद्दू की प्यूरी विटामिन A, फोलेट, कोलिन, पोटाशियम और सल्फर से भरपूर है। कद्दू ना हो तो बाकी की सबजियां इस्तिमाल करें। जैसे हरा कद्दू और सफेद कद्दू वगेरा। तीसरा है रागी का दल्या बनाने का तरीका, इसके लिए चाहिए रागी का पाउडर याद रखें, रागी का पाउडर और रागी का आटा अलग-अलग चीजें हैं, यहाँ पर हमें चाहिए रागी का पाउडर तो इसलिए हम पहले सीखेंगे रागी का पाउडर बनाने का तरीका सबसे पहले रागी को 9-12 घंटों तक भिगो लें फिर एक छल्नी में डाल कर पानी से अच्छे से धोले जब सारा पानी निकल जाए तो एक साफ सूती कपड़े में बांध ले और अंकूरित होने रख दे इस प्रक्रिया को अंकूरन कहते हैं अंकूरित होने के बाद रागी को धूप में 1-2 दिन तक सुखा ले फिर धीमी आंच पर 10-12 मिनिट तक भून ले याद रखें भूनते हुए लगातार हिलाना जरूरी है इस तरह भूनने से खाने का फाइटिक एसिड कम हो जाता है अब भूने हुए रागी को मिकसर में या सिल्बर टेपर पीस कर पाउडर बना ले इसे एक हफ़ते तक इस्तमाल के लिए डब्बे में कस कर बंद कर ले और सुखी ठंडी जगा पर रखें अब रागी का दल्या बनाने के लिए इस रागी पाउडर का एक बड़ा चमज ले ले और उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी या फिर पहले बताई गई चीजे डाल ले फिर अच्छे से मिलाएं ताकि गांठे ना पड़ें इस मिश्रन को धीमी आंच पर 7 से 10 मिनिट तक पकाएं पकाते हुए अगर जरूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी मिलाएं इस से दल्य का गाड़ापन कम हो जाएगा याद रखें दल्या ना जादा गाड़ा और ना ही पतला होना चाहिए अब रागी का दल्या तयार है रागी के दल्ये से ये सब पोशन मिलता है जैसे प्रोटीन, कैल्शियम, आईरन, पोटैशियम और सलफर चौथा है जवार का दल्या इसे बनाने के लिए चाहिए दो बड़े चमच जवार का पाउडर पाउडर बनाने के लिए जवार को 7-8 गंटे पानी में भिगो लें फिर उसे चलनी में डाल कर अच्छे से पानी से धोएं जब सारा पानी निकल जाए तो जवार को एक सूखे साफ कपड़े में डाल कर बांध ले फिर उसे अंकुरित होने के लिए रख दे जवार अंकुरित होने के बाद उसे धूप में एक से दो दिन तक रखें फिर धीमी आंच पर 10-12 मिनिट तक भूने और फिर पीस कर पाउडर बना ले इसे एक हफ़ते तक इस्तमाल के लिए डब्बे में कस कर बंद कर ले और सुखी ठंडी जगा पर रखें शिशु का खाना बनाते समय दो बड़े चमच जवार का पाउडर एक बरतन में ले ले और इसमें 4-5 चमच उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी डाले या फिर पहले बताई गई चीजें मिलाएं अच्छे से मिलाएं ताकि गांठे ना पड़े और इस मिश्रन को धीमी आंच पर 4-6 मिनट तक पकाएं अब जवार का दल्या तयार है जवार के दल्ये में ये सब भरपूर होता है प्रोटीन, फॉस्फोरस, पोटैशियम, मैगनीशियम, सेलेनियम, सलफर और आइरन पांचवा हम सीखेंगे पालक के पतों की प्यूरी बनाना पालक के पतों की प्यूरी बनाने के लिए चाहिए दो कप धो कर डंडी काटे हुए पालक के पते और एक चमच घी पहले बरतन में एक चमच घी डाल कर उसे गरम करें उस बरतन में पालक के पते डाल लें और 5-7 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं अब इन पकाए हुए पतों को एक प्लेट में रख लें और मिक्सी या सिल्बटे पर डाल कर इन पतों का प्यूरी बना लें पालक के पतों के प्यूरी तैयार है पालक के पतों में ये सब भरपूर होता है विटामिन A, फोलेट, विटामिन C, आईरन, मैगनिशियम और कैल्शियम ऐसी और प्यूरी बनाने के लिए अपने इलाके में मिलने वाले पत्तेदार सबजियां इस्तेमाल करें जैसे लाल माठ के पते, सहजन के पते, मूली के पते, मेथी या फिर सरसों के पते ये स्पोकन टुटॉरियल यही समापत होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ, हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद छै महीने के शिशूं के लिए मासाहारी खाना बनाने के तरीकों के स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे शिशूं के लिए मासाहारी पूरक आहार शुरू करवाना क्यूं जरूरी है और कुछ तरीके मासाहारी पूरक आहार बनाने के जैसे की घोटा हुआ अंडा, कच्चे केले और घोटी हुई मचली का दलिया और मुर्गी और गाजर का दलिया आईए शुरू करते हैं हमेशा याद रखें, जैसे ही शिशू 6 महीने का होता है, तो उसके पोशक तत्वों की जरूरत काफी बढ़ जाती है उसे पूरक आहार से 200 कैलरीज के पूरजा की जरूरत होती है इसलिए स्टनपान के साथ-साथ पूरक आहार भी शुरू करना चाहिए जैसे जैसे शिशू की उमर बढ़ेगी, खाने की मात्रा और उसका गाड़ापन भी बदलते रहना चाहिए ध्यान दें की शिशू को खाना खिलाते वक खानी को कप या चम्मच से ही मापे ये इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटोरियल में बताया गया है जब शिशू छे महीने पूरे कर ले तो शुरूआत दिन में दो बार एक बड़े चम्मच से करें फिर धीरे धीरे इसे बढ़ा कर दिन में दो बार चार बड़े चम्मच करें और अच्छे से पका कर घोटा हुआ खाना ही दे अब हम देखेंगे कि शिशूं के लिए मासा हारी खाना क्यों जरूरी है हर तरह का मासा हारी खाना चर्बी, प्रोटीन और सूक्ष्म पोशक तत्व से भरपूर होता है ये पोशक तत्व शिशू के शरीर और बुद्धी के विकास के लिए जरूरी है ये सब खाना शिशू के लिए सुझाया जाता है जैसे पिंजरे में ना पाली हुई मुर्गी, अंडा, मास और हर तरह की मचली सिरफ कस्तूरा को छोड़ कर जिसे शिशू के एक साल की उमर के बाद ही दे सकते हैं शिशू को मासाहारी खाना खिलाने से पहले बताई गई बातों का ध्यान रखें शिशू को फैक्टरी में तयार किया हुआ खाना या कच्चा खाना ना दे, खाने को अच्छे से पकाएं और सबसे ज़रूरी है शिशू का खाना माइक्रोवेव आवन में ना पकाएं अब हम देखेंगे कि मासाहारी पूरक खाना कैसे बनाएं। आईए शुरू करते हैं पहला घोटा हुआ अंडा बनाने का तरीका। घोटा हुआ अंडा बनाने के लिए हमें चाहिए एक अंडा और आदा चमच घी या मक्षन। इसे बनाने के लिए एक बरतन में अंडा डाल कर उसे अच्छे से फेंटें। फिर स्टील के बरतन में घी गरम करें और फेंटा हुआ अंडा उसमें डाल कर धीमी आंच पर हिलाएं। बीच बीच में आंच पर से उतार ले, क्योंकि लगातार पकाने से घोटा हुआ अंडा जल जाएगा। पकाते हुए लगातार हिलाएं, जब तक वह गाडा ना हो जाए। अब आंच को बंद कर दें, घोटा हुआ अंडा पक कर तयार है। इसे ठंडा होने दें और फिर को खिलाएं। दूसरा है घोटी हुई मचली बनाने का तरीका। इसे बनाने के लिए चाहिए आपके इलाके में आम तोर पर पाई जाने वाली मचली जैसे काला पापलेट, बंबील, सफेद पापलेट या कलमरी। उसके दो टुकडे ले ले। साफ करी हुई मचली के दो टुकडों को एक स्टील के बरतन में ले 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 और उसमें मचली के उपर तक पानी भर ले। अब ये स्टील का बरतन एक प्रेशर कूकर में रखें और तीन से चार सीटियां दे कर पकाएं। मचली को थोड़ी देर ठंडा करें और फिर एक प्लेट पर निकाल ले। अब अब एक मिक्सी में इस उबली हुई मचली को डाल कर घोट ले और फिर शिशु को खिलाएं। तीसरा है कच्चा केला और मचली का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए दो बड़े चमच कच्चे केले का पाउडर और बंबिल या आपके इलाके में पाए जाने वाली मचल के चार छोटे टुकडे। पहले कच्चे केले का पाउडर बनाएंगे। अपने इलाके में मिलने वाले किसी भी किसम के दो कच्चे केले ले ले। उसका छिलका उतार कर पतला-पतला काट ले। और एक से दो दिन तक छाओं में सुखाएं जब तक वे खस्ता ना हो जाएं फिर सुखाए हुए कच्चे केले के टुकडों को मिक्सी में डालकर पाउडर बना ले। अब इसे चान कर बीज निकाल दे। कच्चे केले का पाउडर तयार है। अब जैसा पहले बताया गया है उसी तरह मचली को घोट ले। फिर एक बर्तन में दो बड़े चमच कच्च केले का पाउडर ले लें उसमें तीन चम्मच पानी डालकर अच्छे से मिला लें ताकि गांठे ना रहें जरूरत हो तो जादा पानी डालें फिर इस मिश्रन को धीमी आंच पर 5-7 मिनट तक पकाएं उसके बाद पका कर घोटी हुई मचली को इसमें मिला लें धीमी आंच प ठंडा करें और फिर शिशु को खिलाएं चौथा है मुर्गी का घोटा हुआ कलेजा इसे बनाने के लिए चाहिए एक मुर्गी का कलेजा शुरू करते हैं मुर्गी के धुले हुए कलेजे को एक स्टील के बरतन में ले लें और उसके उपर तक पानी डालें अब इस स्टी तो एक प्लेट पर निकालें, अब उबाले हुए कलेजे को मिक्सी में घोट लें और शिशु को खिलाएं। पांचवा हैं मुर्गी और गाजर का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए मुर्गी का सीना या फिर हड़ी निकाली हुई मुर्गी और एक गाजर। पहले धुले हुई मुर्गी के टुकडों को एक स्टील के बरतन में ले ले और उसके उपर तक पानी डालें। अब ये बरतन प्रेशर कूकर में रखें और तीन से चार सीटियां दिलवाएं। थोड़ी देर ठंडा करें और मुर्गी के टुकड़ों को एक प्लेट पर निकाल कर ठंडा करें अब गाजर को 10 मिनट तक भाप में पकाएं और फिर ठंडा करें एक मिक्सी में उगले हुए मुर्गी के टुकडे और भाप में पकाय हुए गाजर दोनों को घोट लें। अब बताये गए तरीकों के पोशक तत्वों की बात करेंगे। ध्यान रहें कि इन में ये सभी भरपूर हैं। प्रोटीन, DHA, EPA जो की ओमेगा थ्री फैटी एसिद हैं और कोलिन, विटामिन A, विटामिन D, विटामिन B3, विटामिन B6, FOLATE, VITAMIN B12, ZINC, MAGNESIUM, IRON, PHOSPHORUS, COPPER और SELENIUM. ये सभी पोशक तत्व मासाहारी खाने से आसानी से मिल सकते हैं। ये सब शिशू के बढ़ने में उसके विकास और उसकी रोग प्रतिरोधक शक्ती बढ़ाने में मदद करते हैं। अब 6 महिने के शिशू के लिए मासाहारी खाना बनाने के तरीकों का यह टुटोरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ। हम से जुणने के लिए धन्यवाद। 6-24 महिने के शिशू के लिए पौश्टिक पाउडर बनाने के तरीकों के स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है। इस टुटोरियल में हम सिखेंगे कई पौश्टिक पाउडर बनाने के तरीके जैसे की Amylase Powder, सिरफ बीजों का पाउडर, दाने और बीजों का पाउडर, फलियों का पाउडर, कड़ी पत्तों का पाउडर और सहजन के पत्तों का पाउडर। इन सभी पौश्टिक पाउडरों को घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। इन पाउडरों के पोशक तत्वों से शिशु के व्रिद्धी और विकास में मदद मिलती है। ऐसा सुझाया जाता है कि ये पाउडर शिशु के 6 महीने पूरे होने पर उसे दिये जाएं। जब भी शिशु को नया पाउडर दें तो उसे शिशु के खाने में 3-4 दिन तक मिलाएं। तीन से चार दिनों के बाद शिशु के खाने में नया पाउडर मिलाएं दो अलग-अलग पाउडर खाने में मिला सकते हैं पर पहले सिरफ एक ही को मिला कर जाँचना चाहिए इनसे शिशु के चहरे या शरीर पर सूजन नहीं होनी चाहिए जब भी शिशु को ऐसा पाउडर दें जिसमें अलर्जी करने वाले खाने की चीज़ें जैसे दाने हों तो शुरुआत में चम्मच की नोक से थोड़ा थोड़ा दें दस मिनट तक रुकें फिर दुबारा शिशु को दें शिशु के खाने में नमक न डालें जब तक वो एक साल की ना हो और चीनी और गुड भी न दें जब तक वो दो साल की ना हो आईए घर पर ही पौश्टिक पाउडर बनाने के तरीके सीखें पर ये ध्यान रहे कि इस टुटोरियल में बताये जाने वाले सभी पाउडरों को इन तरीकों से बनाया गया है भिगोना, भूनना, अंकुरन और पकाना एक या कई तरीकों को जोड कर खाना बना सकते हैं जैसे कि सुखा भूनना, भाप लगवाना और उबालना इन सभी तरीकों से खाने में मौझूद फाइट और ऑक्सलेट कम होते हैं ये दोनों ही शरीर को खानों में मौझूद खनिचपदार्थ सोखने नहीं देते और इनके कम होते ही शरीर जादा पोशक तत्वों को सोखता है आए सबसे पहले देखते हैं अमाईलेज पाउडर बनाने का तरीका पर उस से पहले जानेंगे इसके फाइदे अमाईलेज एक ऐसा एंजाइम या रसायन है जो खाने को पचाने के लिए चाहिए होता है ये शिशु के शरीर में कम मात्रा में बनता है इस पाउडर को खाने में मिलाने से शिशु को जादा अमाईलेज मिलता है पोशक तत्व बढ़ते हैं और शरीर की इन तत्वों को सोखने की शमता भी बढ़ती हैं इसलिए अमाईलेस से भरपूर, आटा या फिर पाउडर शिशु को दें अब अमाईलेस पाउडर बनाना सीखेंगे इसे बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए वे हैं आधा कप गेहुं, आधा कप हरीमूंग और आधा कप रागी पहले हर सामगरी को पानी में अलग-अलग दस घंटों के लिए भिगो लें भिगोने से सामगरी में नमी की मात्रा बढ़ेगी दस घंटों के बाद सामगरी को निकाले और छलनी में रखें ताकि सारा पानी निकल जाए फिर एक-एक करके हर सामगरी को साफ सूखे सूती कपड़े में बांध कर रखें जब तक वे अंकुरित ना हो इस प्रक्रिया को अंकुरन कहते हैं ध्यान दें कि कुछ सामगरी को ज़ादा वक्त लगेगा अंकुरित होने में और कुछ को कम जैसे रागी को बाकी सामगरी के मुकाबले ज़ादा वक्त लगेगा अंकुरन के बाद इनको एक से दो दिन तक धूप में सूखने दे अब इन सामगरियों का बाहरी छिलका निकालने के लिए इन्हें दोनों साफ हतेलियों के बीच रगड़ें। इस पाउडर का एक चमच इन सभी में मिला सकते हैं। इसलिए ये शिशु के खाने में जादा डाल सकते हैं। और ये खाने के भारीपन को कम करके उसके पोशक तत्वों को भी बढ़ाता है। अगला हम सीखेंगे बीचों के पाउडर को बनाने का तरीका। इस पाउडर में ये सभी भरपूर हैं। जिंक, फाइबर, मैगनीशियम और केल्शियम। इन सभी पोशक्ततों से शिशु की हड्यों का विकास होता है। और शिशु की ताकत भी बढ़ती है। इस पाउडर में खास फैट है जिससे शिशु के बुद्धी का विकास होता है। इस पाउडर को बनाने के लिए जो तीन अलग-अलग बीच चाहिए वे हैं आधा कप काला तिल, आधा कप अलसी, आधा कप कच्चे कद्दू के बीच। एक-एक करके इन तीनों बीजूं को धीमी आँच पर चार से पांच मिनट तक भूनिए। ठंडा होने पर इनका पाउडर बनाईए। और डब्बे में कस के बंद करके रखिए। इस पाउडर का एक चमच शिशु का खाना पकाने से एक दम पहले डाले। एक चमच पाउडर से 30 कैलरीज और 2.7 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। अगला सीखेंगे दाने और बीजों का पाउडर बनाने का तरीका। इस पाउडर में ये सभी भरपूर हैं। जिंग, मैगनिश्यम और आयरन। ये सभी खनिच पदार्थ खून बनाने के लिए जरूरी हैं। और इस पाउडर में ऐसा खास फैट है जिससे शिशु के बुद्धी का विकास होता है। इस पाउडर को बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए वे हैं। आधा कप मोंगफली, आधा कप घिसा हुआ सूखा, खोपरा, आधा कप अलसी और आधा कप काला तिल। एकेक करके सब को धीमी आँच पर चार से पांच मिनट तक भूने। ठंडा होने पर मिक्सी या सिल्बटे पर डाल कर पाउडर बना ले। फिर एक डब्बे में कस के बंद करके रखें। शिशू का खाना बनाने से एक दम पहले एक चमच पाउडर डालें। इस से 28 कैलरीज और 0.9 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। अब हम फलियों का पाउडर बनाना सीखेंगे। इस पाउडर में ये सभी भरपूर हैं। पोटाशियम, प्रोटीन, फोलेट, मैगनिशियम वगेरा। इन पोशक तत्वों से शिशू की हड्यों का विकास होता है। और शिशू की ताकत भी बढ़ती है। ये सभी खून बनाने के लिए भी जरूरी हैं। फलियों के पाउडर को बनाने के लिए चाहिए आधा कप हरी मूंग डाल, आधा कप सूखा मतर, आधा कप सफेज चने और आधा कप मोट। पहले हर सामगरी को पानी में अलग-अलग 10 घंटों के लिए भिगोएं। भिगोने से सामगरी में नमी की मातरा बढ़ेगी, 10 घंटों के बाद सभी को निकाल दे और चलनी में रखें ताकि सारा पानी निकल जाए। फिर एक-एक करके सामगरी को साफ, सूखे, सूती कपड़े में बांध कर रखें जब तक वे अंकुरित ना हों। इस प्रक्रिया को अंकुरन कहते हैं। जैसे कि पहले बताया है कि हर सामगरी को अंकुरित होने में अलग-अलग समय लगता है। अंकुरित होने के बाद इन्हें एक से दो दिन तक धूप में रखें, फिर धीमी आंच पर भूनें ताकि ये बिलकुल सूख जाएं। इन्हें दोनों साफ हतेलियों के बीच रगड़ें। अब सभी फलियों को मिलाएं और पाउडर बनाएं। इसे एक डब्बे में बंद करके रखें। शिशू का खाना बनाने से एक दम पहले इस पाउडर के दो चम्मच मिलाएं। दो चम्मच पाउडर से मिलेगा 33 कैलरीज और 1.8 ग्राम प्रोटीन। अगला सीखेंगे कड़ी पत्ते का पाउडर। कड़ी पत्ते में भरपूर होता है फाइबर, आयरन, कैल्शिम और विटामिन सी। ये सभी पोशक्तत्व शिशू के हाजमें और दांतों के विकास के लिए जरूरी हैं। इनसे रोग प्रतिरोधक शक्ती भी बढ़ती है। ये पाउडर बनाने के लिए चाहिए कड़ी पत्ते, पहले साफ़ पानी में पत्तों को धो लें, फिर छाओं में सुखाएं और पाउडर बनाएं, फिर डबे में कसके बंद करके रखें। शिशू का खाना पकाने से एकदम पहले इस पाउडर का एक चौथाई चम्मच मि अगला सीखेंगे सहजन के पत्तों का पाउडर, इस पाउडर में भरपूर हैं कैल्शियम, आयरन, विटामिन सी, विटामिन ए, प्रोटीन और सल्फर, ये सभी पोशक तत्व मसूडों के विकास और तंदुरुस्त आँखों के लिए जरूरी हैं, और ये इन्फेक्शन से ल पत्ते अच्छे से साफ पानी में धोएं, फिर इन्हें छाओं में सुखाएं और पाउडर बनाएं, फिर इसे एक डिब्बे में कस के बंद करके रखें, शिशु का खाना पकाने से एक दम पहले इस पाउडर का एक चौथाई चमच मिलाएं, इस से पांच मिलीग्राम कैल कैल्शियम मिलेगा, इसके अलावा याद रखें की कड़ी पत्तों और सहजन के पत्तों का पाउडर कैल्शियम से भरपूर खाने के साथ ही देना चाहिए, जैसे की भुने हुए तिल, अंकुरित सफेद चने, अंकुरित काले चने वगेरा, जैसे ही शिशु 9 महीने पूरे करता है, तब ये पाउडर दही के साथ दे सकते हैं, आपके इलाके में मौसम के हिसाब से मिलने वाले दाने, बीज और फलियों से ये सभी पाउडर बनाएं, याद से शिशु के खाने में इन्हें मिलाएं, पर हर पाउडर को खाना पकाने से एकदम पहले ही मिलाएं, ताक खाने के साथ पाउडर भी पक जाए अब ये टुटॉरियल यहीं समापत होता है IIT Bombay से मैं बैला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हम से जुनने के लिए धन्यवाद अबटा